नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज आपके साथ हम चर्चा करने जा रहे हैं ब्रिक्स सम्मेलन की, जो होने जा रहा है 22 से लेकर 24 अगस्त तक जोहान्सबर्ग में, दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में। और जैसा कि आप सब जानते हैं, भारत भी इसका एक सदस्य है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें शिरकत करेंगे। और सबसे अहम बात ये कि पहली बार ब्रिक्स में, जिसमें सिर्फ अभी तक पाँच देश हैं, उसमें 22 देशों ने ऑलरेडी आवेदन दे रखा है, वे भी बनना चाहते हैं इसका सदस्य। जो आपको खबर दिखाई दे रही है उससे बहुत साफ है कि 40 के करीब देश अपना इंटरेस्ट जता चुके हैं कि वे शामिल होना चाहते हैं ब्रिक्स में। वजह क्या है? क्योंकि बहुत साफ दिखाई दे रहा है कि ब्रिक्स का जो पूरा गठन हुआ था, वे दुनिया की पाँच सबसे अहम अर्थव्यवस्थाएँ जहाँ बड़े पैमाने पर विश्व आबादी रहती है, चाहे आप देखिए ब्राजील, चाहे आप देखिए रूस, चाहे भारत, चाहे चीन या फिर साउथ अफ्रीका। और अब जो दिखाई दे रहा है कि इन पूरे समूह में वेस्ट एशिया के तमाम ऐसे देश जिनके पास अकूत तेल है, वे चाहते हैं ब्रिक्स की सदस्यता। और इसे लेकर एक जो बहुत अहम खबर चल रही है कि क्या ब्रिक्स अमेरिका का जो प्रभुत्व है पूरी दुनिया में, उसकी अर्थव्यवस्था में, कूटनीति में, उसे चुनौती देगा, क्योंकि ब्रिक्स में रूस भी है और चीन भी है। और इनके साथ आर्थिक स्तर पर अगर इतने बड़े पैमाने पर तेल संपन्न देश, वेस्ट एशिया के देश जुड़ना चाहते हैं, तो यानी इसमें पोटेंशियल बहुत है। इस पर हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। प्रबीर, आज हम आपके साथ बात करेंगे ब्रिक्स का जो सम्मेलन होने जा रहा है उसके बारे में। ये होने जा रहा है दक्षिण अफ्रीका में, जोहान्सबर्ग में, 22 अगस्त से लेकर 24 अगस्त तक होना है। और इसे लेकर अलग-अलग ढंग के कयास हैं, बहुत उत्सुकता बनी हुई है, क्योंकि पहली बार हुआ है, 15 साल हो गए ब्रिक्स को बने हुए, पहली बार हुआ है कि इतने बड़े पैमाने पर तमाम देश इसका सदस्य बनने को तैयार हैं। आज की तारीख में जब हम आपसे बात कर रहे हैं, इसके 5 सदस्य हैं, ब्राजील है, रूस है, भारत है, चीन है और दक्षिण अफ्रीका है। लेकिन अब जो खबर है कि 22 देशों ने कहा है, उन्होंने तो रिक्वेस्ट डाल दी है, लेकिन खबरें बता रही हैं कि 40 से अधिक देश इसके सदस्य बनना चाहते हैं। ऐसा क्या है ब्रिक्स में कि इस समय इतने लोग, इतने देश इसका सदस्य बनने को आतुर हैं?
देखिए, ये अगर हम देखें, थोड़ा सा पहले जाएं, पीछे जाएं, तो ब्रिक्स की जब शुरुआत हुई थी तभी भी बात हुई थी कि ये जो है इकोनॉमिकली जी सेवन ऐसे देशों के मुकाबले में इनका भविष्य है कि ये इकोनॉमिकली बढ़ेगा, और अगर बढ़ेगा तो दुनिया में एक इकोनॉमिकली, फाइनेंशियली और एक पोल होगा, सिर्फ जो है जी सेवन जिसे कहते हैं वेस्टर्न दुनिया के अलग चल के एक इसका संभावना है। इस शुरुआत जो थी ब्रिक्स की हुई थी, पर बहुत दिन से इस पे कोई ख़ास जान नजर नज़र नहीं आ रहा था। ये लग रहा था कि है, ठीक है, मिलते हैं, पर इसमें किसी की उस तरह की दिलचस्पी नहीं थी।
जी।
तो अब जो है, क्यों सडनली, जैसे आपने कहा कि ये ब्रिक्स पर लोगों की निगाह क्यों है, और इस वजह से है कि जी सेवन की जो आधिपत्य थी, इकोनॉमिक जो डोमिनेंस थी, मान लीजिए 25-30 साल पहले, इस वक्त नहीं है।
जी।
जी सेवन की जो इकोनॉमी है ब्रिक्स के बनस्पत इस वक्त इस वक्त कम है, अगर जीडीपी को आप परचेजिंग पावर पैरिटी से देखें। मैं इकोनॉमिक्स पे नहीं जा रहा हूँ, पर यह है कि इस वक्त भारसाम्य दुनिया की इक्विलिब्रियम जो है वो जिसको पहले हम ग्लोबल साउथ कहते थे, थर्ड वर्ल्ड कहते थे, उधर झुकते हुए दिख रहा है।
जी। हम्म।
इसका वजह यह है कि चीन अर्थनीतिक रूप से एक बहुत बड़ा इकोनॉमी के रूप में निकल रहा है।
बहुत मजबूत है। जी।
हिंदुस्तान चीन के पीछे है, अमेरिका के पीछे है, पर जीडीपी को अगर देखें परचेसिंग पावर पैरिटी टर्म्स में इंडिया का तीसरा स्थान आता है चीन और अमेरिका के बाद। तो ये कमज़ोर मुल्क और कमज़ोर इकोनॉमी इस वक्त दुनिया में नहीं है।
जी।
और दूसरी बात, तेल का जो भंडार है उसमें रूस के पास वो संसाधन तो उसको वैसे ही है, और वेस्ट एशिया में अब जानते हैं तेल के खादान पे वो बैठे हुए हैं, तेल पे भंडार पे बैठे हुए हैं, तो उनका एक भूमिका है।
जी।
तो अफ्रीका और एशिया पे जो फोकस शिफ्ट हो रहा है, इसीलिए लगता है ब्रिक्स की ऊपर इतनी इंटरेस्ट है लोगों को।
इंटरेस्ट है। और यहाँ मैं दर्शकों को बताना भी चाहूंगी, ये नक्शा बहुत खास है। इसमें जो गहरे पिंक कलर का है, गहरा गुलाबी कलर है, रंग है, वो वो देश हैं जो ब्रिक्स के दे, देश हैं, सदस्य देश हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि ब्राज़ील है, उधर साउथ अफ्रीका है, उधर रशिया है, चाइना है, भारत है। और ये बाकी जो छोटे-छोटे देश हैं जिनको अलग से हमने हल्के रंग में किया है, ये वे देश हैं प्रबीर दर्शकों के लिए जिन्होंने ऑलरेडी आवेदन कर रखा है कि हम इस ब्रिक्स का सदस्य बनना चाहते हैं, और ये 22 देश हैं। और ये हमने जो आंकड़ा उठाया है, जो एम्बेसडर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसको आधार मान के इन्होंने तमाम देशों का, जिसमें आप देखिएगा कि अफ्रीका के कई देश हैं, जिसमें बहुत अहम देश हैं, जैसे ईरान है, सऊदी अरब है, इजिप्ट है, ये सारे देश ब्रिक्स का सदस्य बनना चाहते हैं। ये बहुत दिलचस्प है अपने आप में, क्योंकि इसमें ईरान भी है और सऊदी अरब भी है। प्रबीर।
हाँ, दोनों ने चंद दिनों पहले अपना समझौता किया है कि हम एक दूसरे के खिलाफ उस तरह से प्रतिद्वंदिता नहीं करेंगे जो वेस्ट एशिया में पहले कर रहे थे। और ये भी है कि एक दोनों के बीच में जो बातचीत किया, पहले जब भी इस तरह की कोई चीज़ होता था, अमेरिका बीच बचाव करता था, अमेरिका उसका एक अगुवाई करता था। तो धीरे धीरे इन मुल्कों की अब जो रुझान है, हम अपनी बातचीत करके ही खुद अपने विषयों को निपट लेंगे। तो ये वेस्ट एशिया ख़ास तौर से आपने जिक्र किया और इसमें आप जो कह रहे थे ईरान, सऊदी अरेबिया, इन दोनों की अहमियत क्या है इस इस इलाके में।
जी। जी।
एक तो है कि दोनों के पास तेल और नेचुरल गैस है, ठीक है।
तेल अपरंपार है। हम्म।
इसके बाद और जो देश आते हैं, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, वो भी अर्जी डाल दिए हैं कि ब्रिक्स ज्वाइन करना चाहते हैं।
जी जी। और ये सब यहाँ पे हम दर्शकों को याद दिला दें कि सऊदी अरब और यूएई दोनों अमेरिका के बहुत खास देश रहे हैं, उनकी सरपरस्ती मानते रहे हैं।
हाँ, नेटो के एक हिसाब से ये पार्ट तो नहीं कहेंगे, पर नेटो के साथ रहे हैं और बहुत साल से, 50 साल से ऊपर सऊदी अरेबिया ये कहा था कि हम सिर्फ डॉलर में अपना तेल बेचेंगे, तो रिजर्व करेंसी जो डॉलर है उसके पीछे इन ऑयल जो देश है, संपन्न देश है, इनको ऑयल को डॉलर में बेचने का भी एक बहुत बड़ा उसका भूमिका रहा है।
जी। संपन्न देश हैं जो। जी।
अब जो है सऊदी अरेबिया वो युआन में बेचने के लिए तैयार है, इंडिया को रूपी में बेचने के लिए तैयार है। तो ये जो फर्क आ रहा है ये दिखाता है कि डॉलर की प्रभुत्व उस तरह से नहीं है जो पहले थी।
जी। जी।
ये सोचना गलत होगा कि डॉलर को रिजर्व करेंसी के रूप में कोई बदल सकता, इस वक्त उसकी स्थिति नहीं है।
लेकिन ब्रिक्स के बारे में कहा जा रहा है कि इस सम्मेलन में एक एजेंडा है डी डॉलराइजेशन, यानी डॉलर मुक्त व्यापार के रास्ते निकालना।
डी डॉलराइजेशन शायद ज़्यादा हो जाएगा कहना, पर डॉलर के बनस्पत क्या एक दूसरे के बीच में ट्रेड हो सकता है, ये सवाल लोगों के इसीलिए है क्योंकि अगर आप डॉलर में ट्रेड करेंगे तो अमेरिकी के कानून के मुताबिक उस पर अगर अमेरिका की सहमति नहीं है तो आपका पैसा जब्त कर सकते हैं और आप पर सैंक्शंस लगा सकते हैं। उन एंटिटीज पे जो इस बिजनेस को कर रहे थे उनके ऊपर भी सैंक्शंस लगा सकते हैं। और यह जो चीज़ है डॉलर रिजर्व करेंसी होने से ये अमेरिका कर पाता है।
जी।
तो ये इस वक्त देखेंगे जैसे ईरान के हैं, ईरान के बहुत सारे पैसे इन्होंने जब्त कर लिए थे जब ईरान में जब उसके 79 में जब उसका एम्बेसी अमेरिका का ईरानियों ने कब्जा कर लिया था, तो वो सैंक्शन अभी भी बरकरार है।
जी। सैंक्शन लगाया था। जी।
अभी भी ईरान के साथ अमेरिका की बातचीत हो रहा है तो कहा है कि साउथ कोरिया साउथ कोरिया के पास तीन बिलियन डॉलर है जो ईरान के पैसा है, उसको ईरान में वापस कर दिया जाए। और कुछ ऐसे लोग जो बंद है ईरान में, पांच ईरानी अमेरिकन सिटीजन्स हैं, उनको उन्होंने शायद प्रिजन से निकाल के हाउस अरेस्ट में रखा है इस वक्त।
जी।
तो ये चीज़ें जो है वैसे पीछ पीछे पर्दे के पीछे बातचीत हो रही है अमेरिका और ईरान के बीच में, ये नहीं कि ईरान और साउथ कोरिया के बीच में, अमेरिका और ईरान के बीच में।
मतलब पर्दे के पीछे थोड़े बातचीत और निगोशिएशन चल रहे हैं।
पर एक बात तो साफ है कि सऊदी अरेबिया जो कि पूरी तरह से अमेरिका के साथ था इस इलाके में, यूनाइटेड अरब अमीरात जो पूरी तरह से अमेरिका के साथ था, इस वक्त आपस में बातचीत करके पूरी जिसको वेस्ट एशिया कह, कह हम वेस्ट एशिया कहते हैं, अमेरिका उसको मिडल ईस्ट कहता है और दुनिया भी उसको पहले मिडल ईस्ट कहते थे।
जी। मिडल ईस्ट कहते हैं।
तो चैस फ्रीमन एक उनका काफ़ी बड़ा नाम है अमेरिका में, उन्होंने कहा है कि दुनिया में जो है मिडल ईस्ट से फिर ये जगह इन मुल्क जो है वेस्ट एशिया में परिवर्तित परिवर्तित हो रहे हैं।
तब्दील हो रहे हैं।
तो ये जो एक सोच है कि हमारी अस्तित्व वेस्ट से अलग है, हम अपना रास्ता निकालेंगे, तो ये देखते हुए उनको ब्रिक्स लगता है एक ऐसा जगह है जहां पर ये बातचीत वो कर सकते हैं।
हम्म।
ब्रिक्स बैंक है जो वर्ल्ड बैंक के तरह काम करने का डेवलपमेंट फंड्स देने के लिए तैयार है, जिसमें चीन काफ़ी पैसा डाले हैं, दूसरे लोग भी डाले हैं।
जी। जी।
पर ये बात है कि मुख्य रूप में सैंक्शंस के अलावा अगर ट्रेड करना है तो वो क्या रास्ता होगा।
हम्म।
उसमें स्विफ्ट सिस्टम अमेरिका के पास है जिसके ज़रिए बैंक्स आप एक के आपस में ये करते ट्रेड करते हैं, पैसा ट्रांसफ़र करते हैं।
आपस में जी।
उसके जगह पर चीन के पास, हिंदुस्तान के पास, रूस के पास अलग अलग इस तरह के सिस्टम्स बने हुए हैं। क्या एक दूसरे से उसके ज़रिए वो ट्रांसफ़र करेंगे? अगर डॉलर नहीं है तो क्या रुपीज़, रूबल, युआन इसमें ट्रेड करेंगे?
जी।
ये सवाल है, आसान नहीं है, क्योंकि डॉलर में करना एक हिसाब से आसान है, सबका
हम्म। वो एक स्थापित सिस्टम बन गया है जिसको तमाम वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशंस भी मानते हैं।
सिस्टम है। एक तो ये है और एक देखिए हर करेंसी का दूसरे करेंसी में किस क्या लेवल होगा, रेट लगेगा, ये सवाल होता है।
रे, क्या रेट लगेगा? <laughs> जी।
तो ये करने के लिए जटिल मामला है, आसान नहीं है।
जी।
पर अब इनको लगता है कि जबकि रूस की तीन बिलियन डॉलर जो वेस्ट यूरोप में और अमेरिका के बैंकों में था, जब जब्त कर लिया उसकी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को, तब से दुनिया को लग रहा है कि ये पावर अमेरिका का जो उसको कोई कानून नहीं देता, अंतर्राष्ट्रीय कोई कानून नहीं देता, वो डॉलर के वजह से कर पा रहा है।
हम्म।
तो हमारा ट्रेड अलग रास्ते पे करना चाहिए, इसीलिए जो आपने डी डॉलराइजेशन कहा, इसकी शुरुआत हुआ है।
जी। जी। आपने ज़िक्र किया रूस का। यहाँ पे दर्शकों को बता दें कि रूस के राष्ट्रपति पुतिन इस ब्रिक्स सम्मेलन में नहीं शामिल हो पाएँगे। वजह बहुत साफ है, क्योंकि जो रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है उसकी वजह से उनकी गिरफ्तारी की एक आशंका बताई जा रही है। उन्होंने कहा है कि वो वर्चुअली जुड़ेंगे। जो बड़ा सवाल है प्रबीर, कि ये जो ब्रिक्स है, ब्रिक्स में इतने बड़े पैमाने पे 22 देश अप्लाई कर चुके हैं, 40 देशों के बारे में कहा जा रहा है, क्या ये रूस और यूक्रेन के बीच जो युद्ध चल रहा है इसमें कोई शांति की राह, कोई पहलकदमी कर सकता है? अगर इतने बड़े पैमाने पर दुनिया के तमाम देश, मतलब अगर आप देखिए ये नक्शा, विश्व का नक्शा तो बता रहा है, और अगर हम 40 ले लें तो तकरीबन दुनिया का सारा हिस्सा, सारे कॉन्टिनेंट्स इसमें शामिल हो जाएँगे, तो क्योंकि मैक्सिको भी है इसमें। तो ये जो दिखाई दे रहा है, क्या ब्राज़ील कोई भूमिका निभा सकता है? क्योंकि मुझे याद पड़ता है कि हमने अपने इस कार्यक्रम में चर्चा भी की थी, बीच में लूला की बात थी कि वो आ, रास्ता कुछ निकाल सकते हैं रूस और यूक्रेन और नेटो के बीच, क्या राह निकल पाएगी?
देखिए, इस वक्त अगर आप देखें तो देखिए ये इलाका है यूरोप की, जो अमेरिका के साथ मिलके इस वक्त यूक्रेन का समर्थन कर रहा है और उसकी पूरी जो सामरिक शक्ति है एक हिसाब से उस पर लगा हुआ है।
जी। जी।
सामरिक शक्ति का मतलब आर्म्स देना, इसके साथ साथ ट्रेनिंग देना, और जो सभी को मालूम है कि जो उनके सैटेलाइट्स है और भी चीज़ें हैं उसके ज़रिए कैसे मार की जाएगी अस्त्रों के द्वारा रूस के ऊपर, उसकी भी वॉर में उसकी भी एक भूमिका निभा रहे हैं नेटो।
हम्म। हम्म। जी। जी हाँ, और तकरीबन ये सामने ही आ गया कि युद्ध नेटो और रूस के बीच बीच में है, जमीन यूक्रेन की है।
तो तो ये जो है, जब तक यूक्रेन को ये पैसा देते, इस वक्त तो यूक्रेन की सरकार भी उनके क्या कहेंगे रहम करम पे और उसके पैसे पे पूरा चल रहा है।
रहमो करम पे है। जी जी जी।
तो उनकी तनख्वाह भी तनख्वाह भी उससे वहाँ से ही आता है। तो और उसके साथ साथ आर्म्स वगैरह भी वहाँ से आता है, जो भी उनको चाहिए वो वहाँ से आ रहा है। करीब डेढ़ सौ बिलियन डॉलर्स के ऊपर 170 बिलियन डॉलर का लोग कह रहे हैं कि लागत नेटो अमेरिका को लेके दूसरे लोगों राष्ट्रों को लेके यूक्रेन में कर चुका है।
जी।
उनकी ये लड़ाई तब ख़त्म होगा। अब यूक्रेन तो कुछ कर नहीं सकता, क्योंकि अगर वो कहेंगे हम शांति करेंगे और ये नहीं मानेंगे तो उनका इमीडिएटली उनका पूरा व्यवस्था ही ठप हो जाएगा।
सारी सपोर्ट, सारा सपोर्ट सिस्टम पीछे हो जाएगा।
तो वो पहले भी जेलेंस्की ने शुरू किया था रूस से बातचीत करना, आपको याद होगा।
जी।
बोरिस जॉनसन ने आके कहा नहीं ये करेंगे तो हमको पैसे ही नहीं देंगे आपको,
हाँ, तुरंत वो पहुँच गए थे यूक्रेन। जी।
और उसके बाद यूक्रेन वहां से वापस आ गया था।
जी।
तो ये चीज तभी जंग बंद हो सकती है, शांति की बातचीत कोई भी कर सकता है और इस पे कोई इस तरह की बात नहीं है कि कोई किसी के सुनने वाला है। पर मुख्य रूप से यूक्रेन इसमें क्या कहेंगे नायक नहीं है, नायक इसका है इस वक्त नेटो और ख़ास तौर से अमेरिका। तो जब तक जंग की वहाँ पर जंग के जगह पे शांति की संभावना उनको नज़र नहीं आएगा, उनको लगेगा कि रूस को हराने के स्थिति में हम हैं और ये अगर लड़ाई चले तो रूस कमज़ोर होता जाएगा और इसके बाद आर्थिक व्यवस्था उनकी ख़त्म हो जाएगी और पुतिन के खिलाफ जो है विद्रोह हो जाएगा। तो रूस जो 90 में हुआ, 1990 में हुआ था, फिर उसी तरह रूस हमारे कब्जे में आ जाएगा विघटन के बाद।
जी। सोवियत संघ का जो विघटन के आप जिक्र कर रहे हैं। जी।
तो ये स्थिति जब तक उनको लगता है हो सकता है, तब तक शांति की संभावना नजर नहीं आ रहा है। अब बहुत सारे लोगों ने कहना शुरू किया है कि जो देख रहे थे हम कि शायद यूक्रेन इस वक्त रूस की डिफेंस को तोड़ के आगे बढ़ जाएगा, क्राइमिया को कब्जा कर लेगा, ये सब जो बातचीत हो रहा था, अब लग रहा है उनको भी समझ में आ रहा है कि आगे नहीं बढ़ रहा है।
कब्जा कर लेगा,
पर ये लग रहा है और इससे कैसे वो वापस आएंगे, जंग से जंग में जाना आसान होता है, जंग से वापस आना आसान नहीं होता।
लेकिन जंग से वापस आना। जी।
वो कैसे करेंगे ये सवाल है सबके सामने। रूस इसमें शांति की बात अकेला करके कोई फायदा नहीं है। जब तक दोनों हाथ से ताली नहीं बजेगी तब तक बीच बचाव करने के लिए कोई कहे कि हम बीच बचाव करेंगे, उससे कोई फायदा नहीं होगा। तो इस वक्त जो है जंग की जो स्थिति है उसको देखते हुए ये लग रहा है कि अगर यूरोपीय देश और अमेरिका इस पे कहे, सोचे कि ये जंग जो हम चाहते थे वो नहीं होगा, अब शांति की बातचीत किया जाए, तब दूसरे देशों की भूमिका हो सकती है कैसी शांति इस पे लाया जाए।
जी।
बीच बचाव करने के लिए लोगों की कमी नहीं है, पर सवाल ये है कि दो दो जो दोनों तरफ़ से जो लड़ाई चला रहे हैं उनको ये चीज़ एहसास हो कि लड़ाई और नहीं चल सकती, उससे कोई निकलेगा नहीं, तभी राह निकलेगा।
जी। हाँ। तभी तभी कोई राह निकलेगी, तभी राह निकलेगी,
और इस वक्त अमेरिका का इलेक्शन इन सब चीज़ों से भी जुड़ा हुआ है और ये एक ऐसी चीज़ है जो इसमें हमारी और आपकी दुनिया की सारे मुल्कों को कहने में से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
फर्क नहीं पड़ेगा।
अमेरिका की एक्सटर्नल पॉलिसी भी काफ़ी हद तक उनकी इंटरनल politics से जुड़ा हुआ है और ये भी उसका भी एक फल है कि यूक्रेन को इस वक्त लगता है शांति शांति की कोई उस तरह से कोई राह नहीं दिख रहा है इस वक्त।
हम्म। लगातार वो खाद पानी डाल रहे हैं युद्ध में, राह नहीं निकल रही। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, आपको मेरे पीछे जो नक्शा दिखाई दे रहा है वह बता रहा है कि अगर इस सम्मेलन में 22 देश शामिल हो जाते हैं ब्रिक्स में, तो वह दुनिया की एक बहुत बड़ी ताकत में तब्दील होगा और निश्चित तौर पर भारत भी इसमें एक अहम भूमिका निभा रहा है। और यह भूमिका किस तरह से व्यापार को लगातार बढ़ाएगी, इस पर देश की, दुनिया की निगाहें टिकी हैं। आपसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की, ताकि सही खबरें खूबसूरत नक्शों तक आपके साथ पहुंचें। शुक्रिया।